हेलो किसान भाइयों, सभी को नमस्कार। आज हम बात करेंगे इस वीडियो में गेहूं भंडारण संबंधित। इस वीडियो में हम जानेंगे गेहूं को भंडारण के लिए कैसे तैयार करते हैं व बर्तन को भंडारण के लिए कैसे तैयार करते हैं और गेहूं को सहेजने की विधियां कौन-कौन सी हैं। इसके बाद इन सभी विधियों की विस्तृत जानकारी हम प्राप्त करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे हमारी आने वाली न्यू वीडियो की जानकारी आपको पहले मिल सके। गेहूं की कटाई व मुड़ाई के बाद सभी किसान भाई गेहूं को घर लेके आते हैं। इसके बाद सभी किसान भाई अपनी ज़रूरत के अनुसार गेहूं का भंडारण करते हैं और बचे हुए गेहूं को बाज़ार के लिए तैयार कर लेते हैं। परंतु उचित समय पर उचित दाम न मिलने के कारण किसान भाइयों को उन्हें भंडारण करना पड़ता है। अतः कुल मिलाकर किसान भाइयों को गेहूं भंडारण की आवश्यकता होती है। गेहूं को साल भर सहज कर रखना एक बड़ी चुनौती होती है। गेहूं भंडारण के दौरान इसमें कई बीमारियां लगने का डर रहता है, जिससे गेहूं खराब होने लगता है। इसमें मुख्यतः घुन की समस्या देखने को मिलती है, जिससे गेहूं खाने योग्य व अगली फसल के लिए उपयुक्त नहीं रहता, जिसके कारण किसानों को भारी नुकसान उठाना पड़ता है। गेहूं को लंबे समय तक सहेजने के लिए कई तरीके ईजाद किए गए हैं, जिन्हें किसान या कोई भी व्यक्ति इन तरीकों को अपनाकर गेहूं को लंबे समय तक सहेज कर रख सकता है। गेहूं भंडारण के लिए हमें गेहूं को भंडारण के लिए तैयार करना होता है। इसमें खेत से लाए हुए गेहूं को सीधे ही किसी भी बर्तन में नहीं भरा जाता है। यदि हम ऐसा करते हैं तो गेहूं में बीमारी लगने का खतरा बढ़ जाता है। आइए जानते हैं गेहूं को भंडारण के लिए तैयार कैसे करें। सबसे पहले गेहूं को अच्छी तरह से साफ कर लें। नंबर दो, गेहूं को अच्छी तरह से सुखा लें। इसमें किसी भी प्रकार की नमी नहीं रहनी चाहिए। नंबर तीन, गेहूं को अच्छी तरह सुखा लेने के बाद इन्हें एक दिन के लिए छाया में रख दें, जिससे गेहूं का तापमान नॉर्मल हो जाए। ध्यान देने योग्य बात यह है कि गेहूं को सुखाने के तुरंत बाद ही इसे बर्तन में न डालें, इन्हें ठंडा करके ही बर्तन में भर कर रखें, जिससे कि यह लंबे समय तक सहेजे जा सकें। इतना करने के बाद अब हमारे गेहूं भंडारण के लिए तैयार हैं। अब हम बात करते हैं बर्तन की कुछ मुख्य बातों पे कि हमें बर्तन से संबंधित क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और बर्तन को गेहूं के भंडारण के लिए किस प्रकार से तैयार करें।
हम जिस बर्तन में गेहूं को भरने जा रहे हैं वह भी गेहूं को लंबे समय तक सहेजने में अहम योगदान देता है। यदि हमारा बर्तन सही तैयार नहीं किया गया है तो भंडारण के लिए यह अनुकूल नहीं होता है। तब भी सहेजे गए गेहूं में घुन आदि लगने की आशंका बहुत बढ़ जाती है। इसलिए बर्तन को भंडारण से पहले इस तरह से तैयार करें या इन बातों का ध्यान रखें। सबसे पहले बर्तन को धूप में सुखा लें, जिससे उसमें उपस्थित नमी खत्म हो जाए, जो गेहूं को ख़राब करने का मुख्य कारण होती है। बर्तन के सूखने के बाद आप बर्तन को किसी साफ कपड़े से साफ कर सकते हैं, जिससे उसमें उपस्थित गंदगी अच्छे से साफ हो जाए। उसके बाद बर्तन को किसी ऐसे स्थान पर ना रखें जहां पे नमी आने का खतरा रहे। बर्तन को सदैव ऐसे स्थानों पर रखना चाहिए जहां पर्याप्त रोशनी आती रहे, अर्थात ज़्यादा समय तक अंधेरा ना रहे, उसे दिन का प्रकाश अवश्य मिलना चाहिए। समय-समय पर प्रकाश मिलते रहने के कारण नमी सूखती रहती है, जिससे गेहूं लंबे समय तक सुरक्षित रहते हैं। बर्तन को नमी से बचाने के लिए बर्तन को सीधे ही ज़मीन पर ना रखें, उसके नीचे लकड़ी या ईंटें लगाकर एक पॉलीथीन पर रखना चाहिए। इस व्यवस्था के करने से बर्तन की तली में नमी का आना रुक जाता है। ऐसी व्यवस्था करने से बर्तन में ज़मीन से आने वाली नमी का संपर्क टूट जाता है और बर्तन की तली में नमी आना बंद हो जाता है। ये तो थी बर्तन को तैयार करने से संबंधी कुछ मुख्य बातें। गेहूं व बर्तन को तैयार करने के बाद किसान भाइयों के सामने यह समस्या आती है कि कौन सी विधि अपनाई जाए जिससे हमारा गेहूँ अधिक दिनों तक सुरक्षित रहे। चलिए हम आपको बताते हैं गेहूँ सहेजने की कुछ विधियाँ जिनको अपनाकर किसान भाई लोग गेहूँ को अधिक दिनों तक बिना खराब हुए सहेज सकते हैं। गेहूँ भंडारण करने के लिए मुख्यतः दो विधियाँ अपनाई जाती हैं, जैविक, अजैविक। जैविक विधियाँ हमारे घरेलू नुस्खे होते हैं, जबकि अजैविक विधि इसमें केमिकल मिला दिए जाते हैं और गेहूँ को लंबे समय तक सुरक्षित रखते हैं। जैविक विधियों से सुरक्षित किए गए गेहूँ में किसी भी तरह के हानिकारक पदार्थ नहीं लगाए जाते। गेहूँ सीधे ही आटा बनाकर खाने योग्य होते हैं, क्योंकि इनमें किसी भी प्रकार का विषैला पदार्थ नहीं पाया जाता। गेहूँ को सहेजने के लिए जैविक विधियाँ निम्न हैं। डली चूना द्वारा यह एक अनबुझा चूना होता है जो हम दीवारों पर पेंट करने के लिए उपयोग में लाते हैं। यह चूना आपको आसानी से दुकानों पर मिल जाएगा। किसान भाइयों, आपको पता है कि यह चूना नमी पाकर बुझने लगता है, इसलिए अनबुझा चूना होने के कारण यह गेहूं में नमी सोख लेता है और गेहूं को शुष्क रखता है, जिससे यह लंबे समय तक बने रहते हैं और इनमें किसी भी प्रकार की बीमारी नहीं लगती। उपयोग विधि। सबसे पहले चूने को छोटे-छोटे डेलों के रूप में परिवर्तित कर लें। 10 कुंतल गेहूं को सहेजने के लिए चूने की मात्रा लगभग 4 किलोग्राम तक उपयुक्त रहती है। इसमें मात्र चूने के डेलों का भार सम्मिलित है। चूने के डेलों को अलग-अलग करके कपड़ों में बांध लें और इसी तरह सभी डेलों को कपड़े में बांधकर तैयार कर लें। कुछ लोग इसके लिए माचिस की डिब्बियों का भी प्रयोग करते हैं। यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना आवश्यक है कि हमें चूने में उपस्थित पाउडर को उपयोग में नहीं लेना होगा। यह एक बुझा चूना होता है जो कि नमी को नहीं सोखता। अब तैयार की गई चूने की पुड़ियों को बर्तन की तली में आवश्यकता अनुसार चार से छः पुड़ियाँ डालें, फिर उसके ऊपर गेहूं भरना स्टार्ट करें। लगभग एक कुंतल या 50 केजी गेहूं डालने के बाद फिर से चूने की पुड़ियाँ लगाएं। इसी प्रकार से गेहूं के बीच चूना लगाते जाते हैं। जब बर्तन भर जाए तब अंत में सबसे ऊपर भी चूने की कुछ पुड़ियों को डाल दें। इसके बाद बर्तन को अंत में अच्छे से बंद कर दें। दूसरा तरीका है नीम की पत्तियों के द्वारा। जैसे कि हम जानते हैं, नीम पुराने समय से ही औषधियों के निर्माण के उपयोग में आता रहा है। यह कड़वा होने के कारण कीटाणुओं व बीमारियों को हराने के लिए इसमें आवश्यक तत्व पाए जाते हैं जो गेहूं को भी सुरक्षित रखते हैं। वैसे तो नीम के अनेक फायदे बताए गए हैं, परंतु हम सिर्फ नीम से गेहूं सुरक्षित करने की बात करेंगे। इस विधि में सबसे पहले नीम की पत्तियों को पेड़ से तोड़कर इकट्ठा करेंगे। नीम की पत्तियां गेहूं को भंडारण करने से पहले लगभग 10 से 15 दिन पहले ही तोड़कर सुरक्षित कर लेना है। सुरक्षित की गई पत्तियों को किसी छायादार स्थान पर सुखा लें। इसे धूप में बिल्कुल भी न सुखाएं। धूप में सुखाने पर नीम की पत्तियों का असर कम होने लगता है, अतः धूप में बिल्कुल भी न सुखाएं। जब पत्तियां सूखकर तैयार हो जाएं तब यह गेहूं के बीच डालने के लिए तैयार होती हैं। अब इन तैयार पत्तियों को उपरोक्त विधि में सुझाए गए तरीके के अनुसार चूने की जगह इन पत्तियों को लगाते रहें। 10 कुंतल गेहूं के लिए 5 किलो सूखी पत्तियां पर्याप्त होती हैं।
नंबर तीन, नीम की टहनियों के द्वारा। गेहूं भंडारण की इस विधि में नीम की पतली पतली टहनियाँ प्रयोग में लाई जाती हैं। इन्हें भी गेहूं भंडारण से पहले इस तरह से तैयार करें। सबसे पहले नीम की टहनियाँ काट छांट कर तैयार कर लें। इन टहनियों पर नीम की पत्तियाँ कोई भी ना रहें, उसे सही से साफ कर दें। नीम की टहनियाँ गीली ही प्रयोग की जाती हैं। तैयार की गई टहनियों को गेहूं भरते समय बीच-बीच में डालते रहें। नंबर चार, भूसा के द्वारा। पुराने समय में यह विधि अधिकतर अपनाई जाती थी, परंतु नई-नई विधियों के ईजाद होने से भंडारण की यह विधि लगभग गुम सी हो गई है। इस विधि में किसान भाई गेहूं की बोरियों को भूसा के अंदर दबा देते हैं। इस प्रकार गेहूं की बोरियां वर्ष भर सुरक्षित रहती हैं और बोरियों तक कोई भी नमी नहीं पहुंच पाती, जिससे गेहूं में घुन आदि लगने का बड़ा खतरा कम हो जाता है। इस विधि में हमें यह ध्यान रखना होता है कि भूसा खुली जगह में स्टोर नहीं होना चाहिए जिसमें हम गेहूं की बोरियां दबाते हैं। भूसा हम किसी टीन शेड या सीमेंट व ईंट से बने मकानों में स्टोर कर सकते हैं। किसान भाइयों, इस विधि के जो रिजल्ट हैं वह ज़्यादा विश्वसनीय नहीं है, इसलिए यह विधि आप सोच समझकर ही अपनाएं। अजैविक विधियाँ। अजैविक विधि में सबसे पहली विधि है सल्फास की गोलियों के द्वारा गेहूं का भंडारण। वैसे तो गेहूं भंडारण के लिए हमें किसी जहर का उपयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि गेहूं एक खाद्य पदार्थ है और जहर हमारे शरीर के लिए नुकसानदायक होता है। परंतु सावधानी को बरतते हुए हम इन सभी केमिकल्स का उपयोग करते आ रहे हैं। इनमें से सल्फास की गोली और पाउडर भी आते हैं, जिनको हम गेहूं के साथ कुछ थोड़ा-थोड़ा डालकर गेहूँ को सुरक्षित रख सकते हैं। केमिकल संबंधित प्रोडक्ट आपको अपनी नज़दीकी किसान भंडार पर उपलब्ध मिल जाएंगे। किसान भाइयों, आज के लिए बस इतना ही। यदि आप हमसे कोई और जानकारी चाहते हैं तो हमें कमेंट करें और हमसे जुड़ने के लिए चैनल को subscribe करें तथा वीडियो को लाइक और शेयर कर दें।